जन्माष्टमी आने वाली है, कल की भी हो सकती है, परसों की भी हो सकती है। तो हम बनाएंगे आज पंजीरी कान्हा जी का प्यारा सा भोग। कान्हा जी को बहुत प्रिय है पंजीरी, तो हम बनाएंगे आज पंजीरी। तो हमने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिनको आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा या फिर और इसमें ऐड कर सकते हैं। कौन से लेना है ये आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने थोड़ा सा नारियल, थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम और थोड़े से मखाने लिए हैं। कढ़ाई में दो चम्मच हमने घी ऐड किया है और काजू, बादाम और नारियल को हम ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसको भूनेंगे। उसके बाद हम मखाना भी ऐड कर देंगे और मखाने को क्रिस्पी होने तक अच्छे से इनको रोस्ट करेंगे। आप मखाने को अलग से भी रोस्ट कर सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे आप कर लीजिए। तो मैंने सभी को इकट्ठा रोस्ट कर लिया है और अच्छे से हमें तब तक रोस्ट करना है। मखाने को हम हाथ से दबा के देख लेंगे क्रिस्पी हुआ है या नहीं हुआ है, तब तक हम इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो मखाने हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इनको ड्राई फ्रूट्स को निकाल लेंगे कढ़ाई से बाहर। अब इसमें फिर से हम दो चम्मच घी ऐड करेंगे और यहाँ पे हमें ऑयल या रिफाइंड वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है। जो हमारा शुद्ध घी होता है, देसी घी, उसी को ऐड करना है। उसके बाद हमने दो कटोरी आटा लिया है, आटा छान के लेना है और आप कम ज़्यादा जितना भी जितनी भी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आटा ले लीजिए। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो ज़्यादा आटा ले लीजिए। तो हमें आटा को स्लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है जब तक हमारा आटा का कलर ब्राउन नहीं हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगे, तब तक हमें इसको भूनना है आटा को। बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है, आपको अपने आप ही पता लग जाएगा कि हमारा आटा भुन चुका है। देखिए कितना डिफरेंट हो चुका है हमारे आटा में। तो अब हम इसको गैस को बंद कर देंगे और जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी इसी में ऐड कर देंगे जो हमने रोस्ट करके रखे हुए हैं, और मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसमें बूरा ऐड करेंगे। आप पिसी चीनी भी ऐड कर सकते हैं, बूरा भी ऐड कर सकते हैं, जो आपको सही लगे। मैंने यहाँ पे दो कटोरी आटा लिया था तो एक कटोरी हमने बूरा ऐड किया है। मीठा भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी मैं इलायची इसमें कूट के ऐड करूँगी, आप इलायची पाउडर हो तो वो ऐड कर सकते हैं। और हमारी टेस्टी सी पंजीरी रेडी है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं।